warm greetings everyone my name is yes dubay and this is the online platform of utkash और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो 15 अगस्त 2024 को प्राइम मेनिस्टर ने रेड फोर्ट से जो इंडिपेंडेंट्स डे स्पीच दी है जो कि प्रता हमेशा चले आ रही है कि 15 अगस्त को प्रधान मंत्री लाल के लिए से अपनी एक स्पीच देते हैं और दूसरा है कि 26 जन्वरी को राष्टपती जो है वो सम्मोधित कहते है राष्ट को तो आज हम डिसक्स करने वाले हैं कि प्रधान मंत्री जो भी है श्री नरिन मोदी जी उन्होंने जो पंदरा अगस्त को देश के नाम संदेश दिया उसमें इंपोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं जो इंपोर्टेंट बाते हैं वो क्या थी हाला कि भाशन काफ प्राइम मिनिस्टर की स्पीच में वो छे फोकस एरिया हैं तो सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर ने जिस चीज की जो है इशारा किया और जो एकदम क्लेरली प्राहन मंत्री ने अपने स्पीच में बोली वो थी सेकिलर सिविल कोड नसी आपको पता होगा कि आर्टिकल 44 वि कॉंस्टिटिशन के तरफ से एक डिरेक्टिव है तो दे स्टेट जो कि कहता है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड अप्लाए किया जाए कॉंटेक्स ही है कि भारत में अभी जो पर्सनल यह जो सिविल लॉज है यह पर्सनल इन नेचर मतलब कानून विद रिस्पेक्ट तू दो इन पर्सनल मैंटर को अलग तरीके से रिगिलेट करती है हाँ जो क्रिमिनल कानून है भारत में वह यूनिफॉर्म है टू एवरी सिटिजन इर्रेस्पेक्टेव और हर रिलिजन तो पीम मुदी ने पहली बार इस वर्ड यूनिफॉर्म सिविल कोड की जगे वर्ड इस्तम हैं प्रणी सरकार उन ने जारी रखा हुन्होंने कहा कि जो प्रेजंट सिस्टम है सिविल लॉस का उसको नहीं कहा कमरे ल इस से वैलॉं गिजन गित्रि किया और बोला कि जो अभी तक सिविलर इस सिटम चला आ रहा है और सिविल लॉस टूं है that is communal in nature और जो हम लेके आना चाहते हैं जो हमारी सरकार की प्रतिबद्दता है क्योंकि सरकार यह जो पार्टी है जो पार्टी विच इन पावर इसने अपनी मैनिफेस्टों में बोला था कि वन वी विल कम टू पावर वी वी विल ब्रिंग यूनिफॉर्म सिविल कोड पर इस बार प्रणमंत्री मोदी ने यू सी सी की जगे जो वर्ड इस्तमाल किया है वो है सेकिलर सिविल कोड और उनका कहना है इसमें कि अभी तक जो हैं उन्होंने इस तरफ ध्यान नहीं दिया और अभी का जो कमिनल सिविल कोड है वो इन इक्वालिटी से भरा हुआ है उसमें डिस्क्रिमिनेशन है और उसके अंदर इन इक्वालिटी है तो हम एक यूनिफॉर्म जो सिविल कोड लाएंगे जिसको मोदी बोल रहे हैं सेकि सब्सक्राइब कोड़ेशन तो पहला इंपॉर्टन चीज़ यह है दूसरी बात इनोंने की है विच इस वन नेशन वन इलेक्शन वन इलेक्शन यह इसी को हम बोल सकते हैं कॉंसेट आफ साइमल्टेनियस एलेक्शन साइमल्टेनियस एलेक्शन का मतलब क्या है कि फिलहाल जो लोकसभा और विधान सभाओं की चुनाव हैं यह अलग-अलग टाइम पिरिट पे होते हैं इसके कारण टाइम बहुत वेस्ट होता है एक्स्पेंडिचर जो होता है सरकार का और डेवलप्मेंट के काम क्योंकि चुनाव के दौरान डेवलप्मेंट के काम मॉडल कोड कंड़क्ट लागों होने के कारण रुख जाते हैं इसलिए डेवलप्मेंट ऑल्सों सफर्स तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए एक अल्टेनिटिव तरीका है जो कि भारत की राजनीती में 1967 तक हुआ भी कि शुद्वात के जो चुनाव हुए भारत में वह और सारी विधान सभाओं के चुनाव एक साथ हुए पर यह सिल्सला लेट 1960s 1970s में तूट गया क्योंकि कुछ विधान सभाएं बिफोर देयर दू टू टू देवर डिसॉल जिसको हम मुलते है प्री मेचर डिसलूशन तो वहां से वो साइकल जो है वो बिगड़ गई लु और चुनाव के मोड में सरकारे और पार्टी रहती है जिससे डिवलप्मेंट के काम रुख जाते हैं तो दिस इस दिएडवांटेज ऑफ वन नेशन एलेक्शन वन एलेक्शन जो की यह पार्टी जो है वो बहुत समय से इसके वारे में बात कर रही है और रीसेंटली जो हम हमारे पूर राश्टपती थे मिस्टर रामनात कुविंद उनकी अध्यक्षता में एक कमिटी बनी थी जिस कमिटी ने अपनी रिकमेंटेशन दी और उस कमिटी ने बोला है कि वन नेशन वन इलेक्शन इस अगुड वे और इस अगुड स्टेप इन दी राइट डिरेक्श नेक्स जो है he talked about the issue of women safety now see the issue of women safety अभी recently हम देख रहे है कि एक बहुत ही unfortunate incident हुआ है in the city of Kolkata in the state of West Bengal जहां पर एक महिला डॉक्टर के साथ एक बहुत ही दर्दनाक हाथा हुआ है तो इसी context को ध्यान में रखते हुए मोदी जी ने कहा है कि women safety को लेके we will have to instill a sense of fear in the minds of those individuals and those people who try to abuse women उन लोगों के मन में मश्तिश्क में भह पैदा करने करना पड़ेगा जो महिलाओं की सुरक्षा का खयाल नहीं रखते या जो महिलाओं को अब्यूस करने का मन या अब्यूस करने का काम करते हैं या ऐसी मन्शा रखते हैं इन लोगों के मन में भह पैदा करना पड़ेगा जब तक इन लोगों के मन में भह नहीं होगा तब तक महिलाओं के खिल लेकिन यह खबरे नहीं आती है यह खबरे इसकी जो कन्विक्षन रेट है वो बहुत है और जस्टिस जो है वो बहुत डिलेड है इसलिए जब तक यह खबरे बनेंगी अभी खबरे बनती है कि महिलाओं के खिलाफ जिसने अपराद किया है उसको बहुत कड़ी सजा मिली है कानून के दाएरे में रहके तब जाके इन लोगों के मन में मश्टिश्क में बह पैदा होगा जो महिलाओं के खिलाफ अपराद करते हैं और तब जाके महिलाओं के अगेंस्ट जो अपराद हैं वो उनकी संख्या कम होगी अगला ये बात कर रहे हैं मोदीजे के स्पीच में अगला important point था youth in politics मोदीजे कहते हैं कि देश को जरूवत है कि लगभग एक लाख युवा जो है वो फ्रॉम पंचायत टू पार्लिमेंट दिव बिकम पार्ट और दिविकम एक्टिव पार्टिसिपेंट्स इन इंडियन politics रसी एक बहुत important statement है प्लैटो का वो कहता है that if the youth of a nation do not take participation in its politics then they shall be ready to be ruled by fools बहुत जरूरी है कि जो युवा है उनकी सहभागिता राजनीती में हो because remember one thing whatever you do in your life whatever dreams you whatever dreams you have what food do you want to eat what place do you want to visit or whatever things that you do in your life they are ultimately decided by the politics and youth should be involved it should be youth should be directly and should be actively involved in the politics otherwise the youth will find that the politics and the policies which are being formed they are not reflecting their dreams and aspirations इसलिए जो युवा है उसको policy making में और पॉलिटिक्स में actively participation करना चाहिए तो मोदी जी बोलते है कि एक लाख युवाओं को पंचायत से लेके पारलेमेंट तक संसद तक उनकी सहभागिता होनी चाहिए एन इसकी आए तो इसके पास तो असफ नो अगर हमभी 18 इह जो करेंट हमारी लोकसभा है यह गर हमारेज पास जो एवरिज एज है आव दी एंपी इन दी एटीन लोकसभा वह फिफ्टी-स थोड़ा इंप्रूमेंट है क्योंकि 17th लोकसभा कि एवरेज से वीफ्टीन के सांसद हैं उनमें से केवल 11% ही ऐसे सांसद हैं विचार बिलो दी एज ओफ 40 इस गोज ऑन तो शो दिट वी हैव एव सीरियस डर्थ ऑफ यूथ इन आर पॉलिटिक्स ठीक तो इसका आवाहन करते हैं मुदी जी अगली बात करते हैं वार ओन करप्शन वार ओन करप्शन को लेके प्राहनमंत्री बोलते हैं कि देश की एक बहुत बड़ी समस्या है कि देश में करप्शन और आडिनिस्टेटिव करप्शन जो है वो बहुत बड़े पैमाने पर है और रीसेंट में जो सरकारी एजिंसी हैं चाहे वो CBI हो E.D. हो इन सरकारी एजिंसियों दोरा बहु के reference में मुदी जे बोल रहे हैं कि I will pay the price for taking action against the corrupt people even if they are very important politicians, even if they are very strong power holders. तब भी I will have to pay the price. वो बोलते हैं कि I know that I will have to pay the price but I am ready to pay the price but I will ensure that we continue our war against corruption. And last है that he is also giving a message for Bangladesh. Now, as you must be aware कि Bangladesh में जो सरकार थी वो जो पार्टी थी वो पार्टी और उनकी जो हैड थी वहां कि that was Sheik Hasina और Sheik Hasina कि सरकार जो है अब नहीं है Sheik Hasina, She had fled the country of Bangladesh. कुछ समय के लिए अब नाव शी शी वस गिवन रेफ्यूज बाइड इंडिया और उनके जाने के बाद तो उनकी पार्टी का नाम था अवामी लीग उनके जाने के बाद अब वहां पे एक इंटरेम गवर्मेंट है और उस इंटरेम गवर्मेंट के चीफ एडवाइजर है मोहमद यूनस जिनको 2006 में माइक्रो क्रेडिट के एरिया में बहुत इंपोर्टेंट काम करने के लिए ग्रामीड बैंक स्टबिश करने के लिए 2006 में he was awarded the Nobel Peace Prize and he is currently the Chief Advisor of the Interim Government ठीक तो जब यह सरकार बनी थी मोदी जी ने अपनी जो अप्लॉज है यह प्रेज है और best wishes जो है वो सेंट किया था तो दी मोहमद यूनस तो मोहमद यूनस फू इस चीफ अडवाइजर और उन्होंने उस समय एक concern भी जो है वो रिश किया था that the Indians the 140 crore Indians they wish safety and security of the most of the Hindus and minorities that are living in Bangladesh क्योंकि हमने देखा कि उनके जाने के बाद जो वहां पर radicals है वो radicals जो है देवर emboldened their spirit was emboldened और ऐसी कई सारे incidents जो है वो मीडिया में रिपूट हुए जहां पर targeted attacks हो रहे थे अपन दी Hindus and other minorities in Bangladesh तो उन्होंने उनको बढ़ाई देते हुए अभी वापस से यह जो है अपनी Independence Day में Independence Day की speech में यह re-emphasize किया है कि we want a peaceful and a happy neighborhood उन्होंने का है कि हम चाहते है कि हमारे जो पड़ौसी मुल्क है और जो हमारा पड़ौस है उस पड़ौस में शांती और सुख और समरिधी बनी रहे तो, this was the important message by Prime Minister Modi on this Independence Day speech that he gave from the Red Fort in 2024. and this is it from my side for this particular video, thank you. Now, I also want to give you information that Utkash Academy is offering a discount of 78% plus additional discount of 13% and 100% reward points. Now, the duration that you can avail this discount is from 13th to 21st of August, so I would highly recommend you to take advantage of this offer, thank you. Thank you.